जय राम जी की। बहुत बार आपसे इतिहास पर बात हुई, राम जन्मभूमि पर बात हुई, राम जन्मभूमि के बारे में कई बार आपको बताया। अब आप एक नया विवाद सुन रहे होंगे, उसे कहते ज्ञानवापी। ज्ञानवापी कहाँ है? एक काशी में है। काशी क्या है? हमारे शास्त्रों और पुराणों के अनुसार काशी का मतलब होता है ज्ञान की भूमि, और ज्ञान की भूमि तो काफ़ी बड़ी है। काशी के बारे में कहा जाता है काशी जो है शंकर भगवान के त्रिशूल पर खड़ी है, हम्म? काफ़ी बड़ी है। तो ज्ञान कहाँ है? वहाँ ज्ञान काशी में एक जगह है ज्ञानवापी। ज्ञान का मतलब आप जानते हैं, वापी का मतलब होता है कुआं, जिसका पूरी तरह से जो नाम है यह संस्कृत शब्द है, ज्ञान वापी। अब कुछ लोग कहने लगे हैं कुछ दिनों से ज्ञानवापी मस्जिद। तो एक तरफ संस्कृत है और एक तरफ मस्जिद, कोई मेल नहीं है। दुनिया में कहीं ऐसा नहीं है किसी मस्जिद का नाम संस्कृत में हो। और जिस भी मस्जिद का नाम संस्कृत में लिखा गया है, इसका मतलब वो मंदिर तोड़ करके बनाया गया है। तो जो ज्ञानवापी है ये काशी में है। काशी भगवान विश्वनाथ के त्रिशूल पर है, शंकर भगवान के। भगवान शंकर विवाह के बाद होली से पहले जो एकादशी आती है उसका नाम होता है रंग भरी एकादशी। विवाह के बाद शंकर भगवान पार्वती माँ को ले के साथ काशी आ, आए थे, इसलिए वहाँ रंग भरी एकादशी मनाई जाती है। उस दिन से होली खेलते हैं शंकर भगवान के साथ। वेदव्यास ने उस शिवलिंग की स्थापना की, वहाँ पूजन किया और उसके बाद गंगा माता जो है उस शिवलिंग का हर रोज अपने जल से अभिषेक किया करती थी, पूजन किया करती थी। तो ये बहुत प्राचीन इतिहास है और आज मैं इसलिए आपको बता रहा हूं कि बार-बार एक बहस आती है कि मस्जिद तोड़ी गई, फिर मंदिर बनाया गया, और यहाँ की तमाम मीडिया, जो मीडिया वाले हैं, मीडिया कर्मी हैं, मैं तो न्यूज़ देख करके डरा कि इनको कुछ ज्ञान नहीं है हिंदू इतिहास का, ये जानते ही नहीं। जैसे राम मंदिर बना तो कहे मस्जिद तोड़ के बना, वहां मस्जिद कभी थी ही नहीं। मैं तो कई बार गया हूं अयोध्या, अयोध्या में कहीं भी कोई भी मस्जिद उस जगह नहीं थी। एक ढांचा था, एक बिल्डिंग थी, जिसको तोड़ा गया था, जो टूटी हुई थी, और उसके नीचे भगवान की पूजा होती थी, कभी मस्जिद वहां नहीं थी। तो सारा ये झूठ बोलती है मीडिया। इसलिए मैं जो काशी विश्वनाथ का जो विवाद चल रहा है उसके बारे में मीडिया जो झूठ फैला रही है, सत्य क्या है यह मैं आपको बताना चाहता हूं। तो वेदव्यास जी ने वहां पर ऐसा है कि शिवलिंग की स्थापना की और वहीं पर जो बैठ करके वो भगवान विश्वेश्वर विश्वनाथ की पूजा करते थे। वहां पर जो शास्त्र पढ़ना चाहते थे, विद्यार्थी थे, गुरुकुल चलता था, तो ज्ञानवापी के पास बैठ करके वहां पर वो पढ़ते थे। और जो कुआं था, कुएं का जल उन बच्चों को पिलाया जाता था। यह मान्यता थी कि ज्ञानवापी कुएं का जो जल है, ज्ञानवापी का जो जल है, अगर किसी को पिलाया जाएगा तो उसकी बुद्धि तेज होगी, वह अच्छे से पढ़ेगा, इसलिए उस कुएं को ज्ञानवापी कहा जाता था। तो जो लोग वहां विद्यार्थी पढ़ने आते थे उससे ज्ञानवापी कुएं का जल पिलाया जाता था और भगवान विश्वनाथ के पास में बैठ करके उनको वेद का, शास्त्र का ज्ञान दिया जाता है। मतलब एक बहुत बड़ा विद्यालय, एक बहुत बड़ा गुरुकुल मंदिर के साथ वहां चलता था। अब हम आते हैं काशी में किसके जमाने में, ग्यारह सौ चौरानवे, ग्यारह सौ चौरानवे elfhonderdvierennegentig में कौन आया? मोहम्मद गोरी आया। मोहम्मद गोरी आया तो उसने देखा ये तो हिंदुओं का इतना बड़ा विद्यालय है, इतना बड़ा तीर्थ है, और इस तीर्थ से जो आसपास के लोग हैं उनका जीवन चलता है। क्योंकि हमारे जो मंदिर होते हैं, हमारे मंदिर केवल पूजा स्थल ही नहीं होते, वो इकोनॉमी चलाने के केंद्र होते हैं। एक जहां मंदिर रहता है ना, आप उसके आसपास जाइए कभी, कितने लोग परिवार जीते खाते हैं, कोई दुकान करता है, कोई टैक्सी चलाता है, कोई रेस्टोरेंट चलाता है, कोई होटल चलाता है। एक मंदिर इतने लोगों को जीविका देती है, खाने पीने जीवन जीने का रास्ता दे देती है। तो एक बहुत बड़ा सेंटर था काशी मोहम्मद गोरी के जमाने में ग्यारह सौ चौरानवे में। उसको इससे जलन हुई और जलन होने के बाद उसने क्या किया, अगर इसको हम तोड़ देते हैं तो एक तो इन हिंदुओं का बिजनेस समाप्त हो जाएगा, दूसरा ज्ञान समाप्त हो जाएगा, तीसरा यह तीर्थ समाप्त हो जाएगा। उसने आक्रमण करके ग्यारह सौ चौरानवे में मोहम्मद गोरी ने उस ज्ञानवापी जो विश्वेश्वर नाथ का मंदिर था उसको पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया, तोड़ दिया।
लेकिन एक बहुत बड़ी ताकत है, किसकी? हम हिंदुओं की। ताकत क्या है? मंदिर तो हम कहीं भी बना सकते हैं, मंदिर तो कहीं भी बन सकता है, कहीं भी बैठ के पूजा कर सकते हैं, लेकिन हिंदू मंदिर के साथ साथ वो जो जमीन है उसको पूज्य मानती है। जैसे राम जन्मभूमि पूज्य है, राम मंदिर नहीं। राम मंदिर इसलिए पूज्य है कि वह राम जन्मभूमि पर भगवान उस धरती पर पैदा हुए हैं, इसलिए वह धरती ही हमारे लिए पूज्य है। आप मंदिर मस्जिद बदल सकते हैं, हटा सकते हैं, लेकिन जन्मभूमि नहीं हटा सकते। वैसे ही वह ज्ञानवापी जगह है, आप मंदिर कहीं भी बना सकते हैं, लेकिन ज्ञानवापी कहीं नहीं ले जा सकते। इसलिए हिंदुओं के लिए वह जमीन पूज्य है। जब मोहम्मद गोरी ने तोड़ दिया तब भी उस जमीन को नहीं छोड़ा और वहीं पर पूजा करते रहे। मोहम्मद गोरी ने मंदिर को तोड़ा, लेकिन पूरी तरह मस्जिद नहीं बना पाया था वो, उसने केवल तोड़ा था। लोग कहते हैं मोहम्मद गोरी ने मस्जिद बनाई, ऐसा नहीं था। अभी तक खंभे है, अभी तक घंटी है, अभी तक मूर्ति है, अभी अभी तक जो जो अभी प्रमाण में मिला है अभी पिछले हफ्ते, तो वो सारा मूर्तियां मिली, हनुमान जी की मूर्ति मिली, शंकर भगवान की मूर्ति मिली, भगवान देवताओं के नाम मिले, संस्कृत में लिखे हुए श्लोक मिले। तो ये तोड़ा गया, बनाया नहीं गया। जो मंदिर था उसको मोहम्मद गोरी ने ग्यारह सौ चौरानवे में तोड़ दिया, बना नहीं। बना कब? जो ढांचा आज दिखाई पड़ता है मस्जिद जैसा, अब मस्जिद है नहीं, आज भी वह मस्जिद नहीं है। ज्ञानवापी मस्जिद लोग कहते हैं, लेकिन ज्ञानवापी मस्जिद है नहीं। मस्जिद में हनुमान जी का क्या काम, श्रृंगार गौरी का क्या काम, जो मंत्र लिखे हैं वेद के उसका क्या काम, ये तो किसी मस्जिद में होता नहीं। इसका मतलब आज भी वह मंदिर ही है, इसलिए उसको ज्ञानवापी मस्जिद कहना ठीक नहीं, उसको ज्ञानवापी कहा जाए, क्योंकि वेद के मंत्र आज भी दीवालों में आज भी हैं। वो तोड़ करके चला गया, लेकिन हिंदुओं ने छोड़ा नहीं। हिंदू क्या करते थे, उसी टूटे हुए मंदिर की परिक्रमा करते थे और शंकर भगवान की पूजा करते थे। उसके बाद कुछ दिनों बाद फिर से हिंदुओं ने बड़ा सा मंदिर बनाया, लेकिन सोलह सौ उनहत्तर में, मतलब 1669 में एक अत्याचारी राजा हुआ, औरंगजेब, मुगल औरंगजेब। वो जब देखा कि हिंदुओं ने फिर से मंदिर खड़ा कर लिया और फिर से उनके सारे कार्य होने लगे, तो उसने एक फरमान जारी किया।
कहा कि बनारस में जितने हिंदू मंदिर हैं सब तोड़ दिए जाएं, सब तोड़ दिए जाएं। तो औरंगजेब ने आदेश दे करके उस मंदिर को पुनः से तोड़ा, लेकिन वो भी पूरा तोड़ नहीं पाया। वो सोचता था तोड़ करके हम मस्जिद बना देंगे, हाँ, लेकिन इतनी बड़ी बिल्डिंग को तोड़ना भी उनके लिए मुश्किल हो गया। आज भी जाइए तो जिसको मस्जिद कहते हैं उसके आगे पीछे देखिए, वो, वो पूरी मंदिर की दीवार खड़ी है। और अब तो वो मंदिर के मस्जिद, जिसे मस्जिद कहते हैं, उसी के अंदर शिवलिंग भी मिल गया, हाँ, उसी के अंदर शंकर भगवान के नाम मिल गए, उसी के अंदर तम ग्यारह आस, के आसपास शिवलिंग मिल गए, उसी के अंदर मिल गए। उसने क्या किया, जब वो नहीं तोड़ पाया तो मंदिर के ऊपर ही एक और ढांचा बगल से खड़ा कर दिया और उसको गोला कर दिया, कहा ये मस्जिद है, और मस्जिद के नीचे जो है मंदिर हो गया, उसमें ये नमाज पढ़ने लगे। ये है सोलह सौ उनहत्तर की बात, sixteen hundred नहीं शेष तक की बात है। तो आज भी मस्जिद का जो, जो गुंबद बना है ऊपर, उसके अंदर में एक, एक तोरण है मंदिर का, अंदर जाके जाएंगे तो दिखाई पड़ेगा। और हम तो शुभकामना देते हैं पूरे हिंदू समाज को कि बीते दो दिन पहले हिंदुओं को अधिकार मिल गया कि उस मस्जिद के अंदर गौरी माँ की मूर्ति है, उस मस्जिद के अंदर गौरी माँ की मूर्ति है, गौरी श्रृंगार करते हैं। तो कुछ औरतें मुकदमा लड़ गई कि मेरी गौरी थी, मैं वहाँ पूजन होता था, जो कि नई, उन्नीस सौ तिरानवे नईखन तीन्द्रिय नईखन तक में बंद करा दिया गया था, जबरदस्ती बंद करा दिया गया था। उसका पुनः अधिकार मिल गया दो दिन पहले, तो पुनः पूजा शुरू होगी, ऐसा कोर्ट ने आदेश दिया। जो औरंगजेब था वो मंदिर के ऊपर ही एक गुंबद बना के कहा यह मस्जिद है, और उसका नाम रखा आलमगीर मस्जिद, आलमगीर मस्जिद रखा। लेकिन काशी की जनता ने स्वीकार नहीं किया, आज तक उसको ज्ञानवापी ही कहती है, पूरे जगह को आज भी ज्ञानवापी कहती है। तो उसने जो मंदिर के जो खंभे जो कुछ तोड़ पाया था, उसी खंभे को, पिलर को लगा लगा करके अपनी मस्जिद खड़ा किया, और सब वो पिलर में भगवान की मूर्तियाँ, घंटी, कमल के फूल, ये सब आप देख सकते हैं। ये हिंदू समाज की बहुत बड़ी ताकत है, फिर भी नहीं छोड़ा। वो लोग उसी मस्जिद के, जिसको मस्जिद कहते थे, वहीं जा कर के अपनी श्रृंगार गौरी की पूजा करना, गणेश जी की पूजा करना और परिक्रमा करना, फूल चढ़ाना, जल चढ़ाना, ये करते रहे।
तोड़ने के 125 बरस बाद, हाँ, जब वो तोड़ दिया गया, उसके 125 बाद बरिस बाद, 125 jaar later, एक महारानी हुई, महारानी देवी अहिल्याबाई। उन्होंने क्या किया, उसी ज्ञानवापी परिसर में ही, उसी जमीन के टुकड़े पर एक अलग से भगवान विश्वनाथ का मंदिर बनाया और वैसा ही मंदिर बनाया जैसा पहले था, सुंदर मंदिर और बहुत बड़ा मंदिर बनवा बनवाया महारानी अहिल्याबाई ने। लेकिन मंदिर बना, लोग पूजा करते रहे, लेकिन हिंदू लोग जो जाते थे उसी ज्ञानवापी जो कुआं था उसका जल निकाल के पीना, पूजा करना, देवताओं को जल चढ़ाना, वो करते रहे, कभी नहीं छोड़े। 1809 में हिंदू समुदाय पुनः इकट्ठा हुआ और सरकार से, तब अंग्रेजों की सरकार आ गई थी, उनसे मांग किया कि देखो हम लोग यहाँ पूजन करते हैं, यह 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 जो जगह जिस पर मुस्लिम लोग ज़बरदस्ती कब्जा किए हैं, यह हमें वापस दी जाए और हम इस पर मंदिर बनाएंगे। उसमें क्या हुआ कि 30 दिसंबर 1835 में, देर तक दिसंबर 1805 देर तक में, बनारस के जो जज हुआ, मजिस्ट्रेट थे, उनका नाम था मिस्टर वाटसन। मिस्टर वाटसन के कोर्ट में ये लोग खड़े हुए और इन्होंने यह मांग की हिंदुओं ने कि यह मंदिर मंदिर हमारा है, मुझे दिया जाए, जिससे हम अपनी पूजा साधना कर सकें। ये अब वहाँ से एक कोर्ट की प्रक्रिया शुरू हो गई। काशी विश्वनाथ जो है, यह बारह ज्योतिर्लिंग जो जो बड़े महत्व के माने जाए जाते हैं, उसमें काशी विश्वनाथ का जो ज्योतिर्लिंग है ये प्रथम माना गया है। हिंदू जब तीर्थ करने चलता है तो पहले सोचता हमें बारह ज्योतिर्लिंगों की का दर्शन करना है जो भारत में स्थित हैं। उसमें सबसे पहला है बाबा विश्वनाथ का ज्योतिर्लिंग। उसमें बाबा विश्वनाथ का प्रथम माना गया है। और जिस ज्ञानवापी की मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ज्ञानवापी कुआं भी किसी से बनाया नहीं गया। शंकर भगवान ने स्वयं अपने त्रिशूल अपने त्रिशूल से ज्ञानवापी कुएं को बनाया है। यह मान्यता है हिंदुओं की और इसलिए उसे बहुत पवित्र मानते हैं, उस कुएं को ही पवित्र मानते हैं। जो कहीं जिस बिल्डिंग को मस्जिद कहा जाता है और जो बाबा विश्वनाथ का मंदिर है, वो दोनों के बीच में वह कुआं आज भी है। वहाँ ऐसी मान्यता है कि भगवान विष्णु भी कई हजार वर्षों तक उस काशी में बैठ के तपस्या किए। इसलिए पूरा क्षेत्र ही, काशी क्षेत्र ही हिंदुओं के लिए बहुत ही पवित्र है। और आप इतिहास जानते हैं, जो भी अन्य रिलीजन के जहाँ पर तीर्थ हुआ करते थे, जो मुगल होते थे, ये सब जगह जा कर के वहाँ अपनी मस्जिद ज़बरदस्ती खड़ी करते थे। इनका एक काम था बस झगड़ा खोजना, और ये झगड़े खोजते थे। अरे मस्जिद ही बनाती, बनाना था, कहीं और बना लेते, लेकिन नहीं, इनको हिंदुओं को अपमानित करना था, हिंदुओं का अपमान किया, उनके मंदिर को तोड़ा और बाबा विश्वनाथ के मंदिर को भी तोड़ा। और औरंगजेब तो और अत्याचारी निकला, उसने तोड़ने के बाद मस्जिद वहीं बनाने की असफल कोशिश की और आज भी मस्जिद बन नहीं पाई। आज भी आप जाइए, जिसे ज्ञानवापी मस्जिद कहा जाता है, उसमें ढेर सारे, मैं आपको बताया, मंदिर मंदिर की घंटियाँ मिलती हैं, मूर्तियाँ मिलती हैं, दीवालों पर बना हुआ स्वस्तिक मिलेगा बना हुआ। और बड़ी कोशिश हुई उसको पेंट से पेंट करके मिटाने की और रगड़ रगड़ के घिस घिस करके मिटाने की कोशिश हुई, लेकिन मिटा नहीं पाए आज तक, आज भी वैसा ही है। तो कोई ये गफलत में न रहे कि कभी यह मस्जिद है और हिंदू लोग ज़बरदस्ती कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। वह मंदिर था, हिंदू बस इतने ही चाहते हैं कि उनका मंदिर वापस मिले। क्यों? कि वह ज़मीन जो है हिंदुओं के लिए पूज्य है, उस ज़मीन की पूजा करते हैं हिंदू लोग। मंदिर मस्जिद तो कहीं भी बन सकते हैं, तमाम बन भी रहे हैं, तो इसलिए उस ज़मीन की पूजा हम हिंदुओं को करनी है और उसे वापस मिलना चाहिए। आपको मैं बताया कि सर्वप्रथम जो है वेदव्यास ने इसकी स्थापना की। और जब आप पुराण पढ़ेंगे तो राजा हरिश्चंद्र, जिनकी कहानियाँ बहुत प्रसिद्ध हैं, राजा हरिश्चंद्र खुद जाते थे उस बाबा विश्वनाथ के मंदिर में पूजा करने, ऐसा पुराणों में लिखा है। और एक बार तो स्वयं उन्होंने बाबा विश्वनाथ के मंदिर का जो है जीर्णोद्धार कराया था। और उसके जीर्णोद्धार, उनके जीर्णोद्धार कराने के बाद 2050 साल पहले राजा विक्रमादित्य ने पुनः उसी मंदिर का जीर्णोद्धार कराया, क्योंकि पुरानी बिल्डिंग पुरानी हो गई थी, फिर से बनाया गया। तो विक्रमादित्य, राजा विक्रमादित्य जो थे, उन्होंने उसमें 2050 साल से ज़्यादा पहले, तो लोग कहते हैं नहीं ऐसा नहीं था, ऐसा नहीं, लेकिन उनको इतिहास पढ़ना चाहिए कि वहाँ वैदिक काल से पौराणिक काल तक और आज तक मंदिर ही था और मंदिर आज भी है और मंदिर कल भी रहेगा। ज़रूरत बस इतना है, जो पीछे जो तोड़ दिया गया है उसको पुनः निर्माण हो, पुनः बनाया जाए। और जो भव्य स्वरूप था, जैसा अयोध्या में भव्य मंदिर बना राम जी का, वैसे ही शिव जी का भव्य मंदिर बने। यह सारे हिंदू समाज के, दुनिया भर का जहां भी हिंदू है, यह उसकी इच्छा है। इसकी इच्छा को देखते हुए मंदिर जल्दी से जल्दी बने, जिससे जो विवाद है ना, यह खत्म न हो। और विवाद नहीं खत्म होगा, झगड़े चलते रहेंगे, विवाद बढ़ता रहेगा, फिर कहीं ऐसा न हो कि 6 दिसंबर जैसी घटना हो जाए। तो अच्छा है कि वहाँ पर मंदिर बनने दिया जाए और भारत सरकार, भारत के कोर्ट जो उचित फैसला ली है कि वहाँ पुनः पूजन शुरू किया जाए, उसके लिए हम प्रवासी हिंदुओं की तरफ से बहुत बहुत सा धन्यवाद है।